दिल्ली में समराच अक्बर शाह ने बहुत कोशिश की कि उसको खर्च की रकम जादा दी जाए लेकिन अंग्रेज उसे इसके बदले नीचा दिखाने की कोशिश करते रहे वे अक्बर शाह का अपमान करने लगे इससे अक्बर शाह और उसके साथियों में अंग्रेजों के लिए नफरत बढ़ने लगी सन 1837 में अक्बर शाह की मृत्ती हो गई उसका बेटा बहादुर शाह अपने पिता के सिंगहासन पर बैठा समराथ बहादुर शाह ने भी अपने खर्श की रकम को बढ़वाना चाहा लेकिन उसे जवाब मिला अगर आप अपने बचे खुचे अधिकार कमपनी को सौपते तो आपके खर्श की रकम बढ़ा दी जाएगी लेकिन बहादुर शाह ने इसे नहीं माना इससे जहां बहादुर शाह के दिल में अंग्रेजों के प्रतिन नफरत बढ़ी वहीं अंग्रेज इस कोशिश में लग गए कि किसी तरह दिल्ली की बादशाहत कोई क्यों न खत्म कर दिया जाए बहादुर शाह ने ये भी चाहा कि बेगम जीनत महल के पुत्र जमाबख्त को युवराज निउक्त कर दिया जाए बेगम जीनत महल एक योग के बेगम थी उन में संगठन शक्ती बड़ी जबरदस थी इसलिए अंग्रेज उन से घवराते थे और उनकी कोई बात मानने के लिए तैयार न थे जाहिर है कि बेगम जीनत महल के शहजादे जमाबख्त को वो कैसे युवराज बनने देते बाच्शा बहादुर्शा ने अपने शहजादों के दस्तखतों से अंग्रेजों को खत भिजवाया कि वे चाहते हैं कि शहजादे जमाबख्त को युवराज बना दिया जाए इस पर अंग्रेजों ने एक नई चाल खेली उन्होंने एक शहजादे मिर्जा कोयाश को अपनी ओर मिला लिया उससे ये समझोता कर लिया कि उसे केवल शहजादा कहा जाएगा वो दिल्ली का किला खाली कर देगा और सिर्फ पंद्रा हजार रुपए मासिक पेंशन लेगा अंग्रेजों ने सन 1856 में बहादुर्शा को भेट और नजर देना बंद कर दिया उन्होंने गवर्न जनरल की मोहर पर से दिल्ली समराट का विशेश सेवक शब्द निकाल दिये बहादुर्शा की खुले आम उपेक्षा होने लगी कम्पनी का जो सिक्का बहादुर्शा के नाम पर ढ़ाला जाता था वो भी बंद कर दिया गया बहादुर्शा के साथ होने वाले इस दुर्वैवार का फल ये हुआ कि बहादुर्शा और दिल्ली की जनता में वित्रों की चिंगारी भड़क उठी इसी चिंगारी ने 1857 में ज्वालाओं का रूप ले लिया था 1857 जबकि भारतिय स्वतंत्रता संग्राम शुरू हुआ। लेकिन ये संग्राम किसी एक घटना का परिणाम न था बलकि भारत में ब्रिटिश सामराज्य के बढ़ते वे प्रभाव और अंग्रेजों द्वारा किये जा रहे जुल्मों का फल था। एक और दिल्ली के समराच बहादुर्शाज जफर के मन में अंग्रेजों के प्रती खोर ख्रणा बैठ चुकी थी। तो दूसरी तरफ वो हर समय इसी चिंता में डूबे रहने लगे कि किस प्रकार मुल्क से अंग्रेजों को निकाला जाए। उधर अवत में नवाब वाजिद अलिशाह का शासन समाप्त करने के लिए अंग्रेजों ने वाजिद अलिशाह को बहुत बदनाम किया। सच तो यह है कि वाजिद अलिशाह ने कद्दी पर बैठते ही सेना को सुधारने के लिए बड़े कड़े नियम बनाए थे। वे रोज सवेरे अपनी सेना से कवायत करवाते थे और खुद भी घोड़े पर मौजूद रहते थे। कंपनी के अफसरों को नवाब की हरकते भला कैसे पसंद आती। लॉड डलहाउजी की आग्या से लखनव का रेजिडेंट आउट्रम वाजिद अलिशाह से मिलने आया है। नवाब साहब कंपनी के गवर्नर जनरल लाट डलहाउजी चाहते हैं कि आप इस कागस पर दस्थखत कर देंगे। क्या लिखा है इसमें। आप खुच पढ़ दीजिए। मैं वाजिद अलिशाह खुशी से अपनी सल्थनत कंपनी को देने के लिए प्राजी हूँ। कंपनी सरकार से जगड़ा करना अच्छा नहीं। ले जाएए इसे और कंपनी सरकार को हमारा फैसला सुना दीजिए। तीन दिन बाद कंपनी की सेना लखनव के महल में जबरदस्ती खुश गई। महलों को लूटा गया। बेगबो का अपमान किया गया। वाजिद अलिश शाह को कैद करके कलकत्ते भेश दिया गया। और पूरे अवत पर कंपनी का कबजा हो गया। लॉट डलहाउसी की अपहरण नीती ने भी 1857 की क्रांती के बीच वोई थे। डलहाउसी ने भारतिये नरेशों पर ये पाबंदी लगाई थी। कि अगर उनके अपना पुत्र नहों, तो वे कंपनी की मनजूरी के बिना किसी को गोद लेकर, राच्चे का उत्राधिकारी नहीं बना सकते। अपनी इस नीति के जरिये जल्हाउजी ने किसी न किसी बहाने से बहुत से रियासतों को कमपनी के अधिकार में ले लिया था सतारा, पंजाब, नाकपुर, सिक्किम, संबलपुर आधी रियासते इसी तरह ली गई किन्तु सबसे विस्फोटक स्थिती उत्पन हुई जासी में जासी के राजा गंगादर राओ की मृत्यू 21 नवंबर 1853 को हुई मृत्यू से पहले उन्होंने अपने ही कुल के एक बालक दामोदर राओ को गोद लिया था और कमपनी को इसकी सूचना दी थी लेकिन लोड डलहाउजी तो जासी को हडपना चाहता था 13 मार्च 1854 को एक एलान द्वारा जासी की रियासत जबरदस्ती कमपनी के राज में मिला ली गई जासी की रानी लक्षमी बाई ने डलहाउजी के आदेश का कड़ा विरोत किया उधर दक्षन में पेश्वा बाजी राओ के गोद लिये पुत्र नाना सहाब के साथ भी कमपनी सरकार कुछ कम अन्याय न कर रही थी इससे नाना सहाब के दिल में अंग्रेजों के लिए ख्रणा पैदा हो गई 1857 की स्वतंत्रता क्रांती का एक कारण ये भी था कि अंग्रेजों ने भारतियों के धार्मिक मामलों में हस्तक शेप करके लोगों को अपने खिलाफ कर लिया था इससे चारों और असंतोष फैल चुका था देश के तमाम वीर नेता वित्रोह के लिए तयार थे जहासी की रानी लक्षमी बाई तात्या टोपे बिहार केसरी बाबू कुवर सिंग नाना सहाब पेश्वा सभी के दिल में क्रांती की आग सुलक चुकी थी बहादुर्शा जफर ने देश के इन तमाम लोगों से संपर्क किया और क्रांती के लिए उन्हें तयार किया उधर पिठूर में नाना सहब के सरहकार अजीमुल्ला खाने क्रांती के लिए एक गुप्त संगठन बनाया और इस तरह दिल्ली के बादशा बहादुर्शा जफर के छंडे के नीचे मिलकर विद्रोह करने का निश्चे किया इस विशाल गुप्त संगठन के लिए धन की कमी न थी पैरकपुर से बेशावर तक और लखनव से सतारा तक हजारों राश्ट्रिय फकीर और साथू खूम खूम कर एक एक गाउं और एक एक पल्टन में स्वतंतृता संग्राम का प्रचार करने में जुट गए थे उस समय क्रांती के पांच मुख्य केंद्र थे दिल्ली विठूर लखनव कलकत्ता और सतारा क्रांती के इस प्रचार में तमाशा पवाडू लाबनियों और कचपुतलियों नाच को आधि का सहारा भी लिया गया फकीर और साधू प्रचारकों को सवारी के लिए हाथी और मदद के लिए सिपाही दिये गए थे सन अठावसु सत्तावन के शुरू के दिनों में नाना सहाब और अजिमुल्ला खां तीर थियात्रा के बहाने बिठूर से निकले सबसे पहले ये लोग दिल्ली पहुँचे लाल किले के दीवाने खास में समराठ बहादुर्शा बेगम जीनत महल और दिल्ली के मुखे नेताओं के साथ इन लोगों की गुप्त मंद्रणाएं हों इसके बाद नाना सहाब अमबाला लखनव कालपी होते हुए बिठूर पहुचे सन 1857 की क्रांती के लिए नेताओं ने अपने संगठन के दो मुख्य चिन तै किये थे कमल का फूल और रोटी कमल का फूल उन सब पल्टनों में घुमाया जाता था जो इसमें शामिल थी किसी एक पल्टन का सिपाही फूल लेकर दूसरी पल्टन में जाता था उस पल्टन भर में हाथों हाथ वो फूल सब के हाथों से निकलता था जिसके हाथ में वो सबसे अंत में आता था, उसका करतवे होता था कि वो अपने पास की दूसरी पल्टन तक उस फूल को पहुँचा दी। इसका गुप्त अर्थ ये लिया जाता था कि उस पल्टन के सब सिपाही क्रांती के लिए तयार है। इस तरह से हजारों कमल पेशावर से बैरकपुर तक तमाम बल्टनों में खुमाए गए। रोटी को एक गाउं का चौकिदार दूसरे गाउं के चौकिदार के पास ले जाता था। उस चौकिदार का करतव्य होता था कि वो उस रोटी में से थोड़ी सी खुद खाकर बाकी गाउं के दूसरे लोगों को खिला दे। फिर गेहूं या दूसरे आठे की उसी तरह की रोटियां बनवा कर वो अपने पास के गाउं तक पहुँचा दे। इसका मतलब यह होता था कि उस गाउं की जनता राष्ट्रिय क्रांती में भाग लेने के लिए तैयार है। नाना सहाब की यात्रा के दौरान ही सारे देश में क्रांती का दिन 31 मई तै किया गया था। किन्तु इस तिथी की सूचना हर केंद्र के केवल मुख्य मुख्य नेताओं को और हर पल्टन के तीन तीन अफसरों को दी गई थी। बाकी लोगों से कहा गया था कि वे अपने नेताओं के संकेत का इंतजार करें। उधर बैरकपुर छावनी में एक विस्फोट अखतना हुई। अरे पंडित जी जर आपना लोटा तो देदो पानी पीना है। मैं अपना लोटा कैसे दे सकता हूं अशुद्ध नहीं हो जाएगा। अरे अब जात बात का घमंद छोड़ो पंडित जी। तुम्हें शायद मालूम नहीं हैं। अब तो तुम्हें अपने दातों से गाय और सुवर की चर्बी काटनी होगी हां। क्या भक्ते हो। सही कह रहा हूं पंडित जी। अब जो नए कार्टूस बने हैं। उनमें जान भूज कर ये दोनों चीज़ें लगाई जा रही हैं। गाय और सुवर की चर्बी लगे कार्टूसों ने उस समय की हिंदुस्तानी फौज में चिंगारी का काम किया। फरवरी 1857 में बैरकपुर झावनी के 19 नंबर पल्टन के सिपाहियों को नए कार्टूस दिये गए। सिपाहियों ने उन कार्टूसों को इस्तेमाल करने से मना कर दिया। 19 नंबर पल्टन में एक सिपाही था मंगल पांडे। वो इस घटना से बहुत भरा हुआ था। 29 मार्च 1857 को पल्टन को परेड मैदान पर बुलाया गया। अभी पल्टन आकर खड़ी हुई थी कि अपनी भरी हुई बंदूक लेकर मंगल पांडे सामने कूट पड़ा। और चिला चिला कर कहने लगा। भाईयो आओ आप पीछे क्यों रहते हो। आओ मैं आपको धर्म की सोगन दिलाता हूँ। आजादी पुकार रही है कि हम फोरण अपने धोखे बाद दुश्मनों पर हमला बोल दें। रुकने का समय नहीं है। सार्जंट मेजर हूसन ने आदेश दिया कि मंगल पांडे को गिरफतार कर लिया जाए। पर सिपाही एक बार मंगल पांडे को देखते और एक बार अंग्रेज अपसर को। अगले ही क्षण मंगल पांडे की बंदूग से गोलिया चल पड़ी। मेजर ह्यूसन की लाश वहीं गिर पड़ी। लेफटनेन बॉग भी मरा नहीं था। उसने मंगल पांडे पर पिस्तोल से कुछ चिना। पर मंगल पांडे बच गई। इसके बाद मंगल पांडे तलवार निकालकर बॉग पर तूट पड़े और उसे मार दिया। थोड़ी देर में एक और अंग्रेज अफसर आया। उसने पांडे पर हमला करना चाहा तो एक सिपाही ने बंदूग का कुंदा उसके सर पर दे मारा। सारे सिपाही चिला उठे। मंगल पांडे को हाथ मत लगा। इसके बाद एक बड़ा अफसर जनल हियर्स गोरे सिपाहियों को लेकर आया। मंगल पांडे कह रहे थे। आयो आप धड़ा भर चुका है। आप लोग में द्रों का जंडा उठाए। लेकिन सिपाही कुछ नहीं बोले। जब मंगल पांडे ने देखा कि सिपाही कुछ नहीं कर रहे हैं और वो अंग्रेश सनिकों से घिर गया है। तो उसने अपने सीने में बंदूग ताख ली। और वहीं घिर पड़े। पर मरे नहीं। मंगल पांडे को गिरफतार कर लिया गया। और अस्पताल में उनका इलाज हुआ।